तो आज है नवरात्रि का पहला दिन और मैं सबसे पहले आपको घर के मेन गेट पे दिखा देती हूँ। ये बना दिए हैं हमने दोनों तरीके से स्वास्तिक और थोड़ी सी नवरात्रि की वाइब्स देने के लिए ये दो चीज़ें लगा दी हैं। बाकी कुछ ज़्यादा नहीं किया, लेकिन ये दो झूमर टाइप का जो होता है, कुछ भी होता है, ये लगा दिया। ओवरऑल लुक कुछ ऐसा आ रहा है घर का। ये छोटा सा नारियल तो पहले से ही लगा हुआ है जन्माष्टमी का और ये बहुत बहुत अच्छा लगता है। साथ में ये तोरण और लगा दिया था, आम के पत्तों का तोरण, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसलिए मैंने आम के पत्तों का तोरण लगा दिया। मनी प्लांट देख रहे हो कितना बड़ा हो रहा है, ऊपर से लेके साइड से लेकर वहाँ तक पहुँच रहा है और ये दूसरे पेड़ का भी मनी प्लांट है जो इतना बड़ा हो रहा है। बाकी ये ओवरऑल इतने सारे स्नैक प्लांट है। स्नैक प्लांट बहुत अच्छे होते हैं ऑक्सीजन के मामले में बहुत बढ़िया माने जाते हैं। तो चलो अब घर के अंदर मैं आपको लेके चलती हूँ। ये घर के अंदर का है, मंदिर के बाहर थोड़ी सा बस इतना से ही डेकोरेट किया, ये फूल सा लगा दिया और बस ख़त्म कहानी। अब अब मैं आपको मंदिर प्रांगण में लेके आती हूँ। ये हमारा मंदिर है और मंदिर के बगल में ही हमने चौकी लगाई है। तो यहाँ हमारी नवरात्रि की डेकोरेशन आज दिखा रही हूँ, उसके बाद फिर मैं कल नहीं दिखाऊँगी। ये हमारे घर का मंदिर है और ये हमने बगल में माता रानी को स्थापित किया है। तो मैं तो ये हमने बगल में माता रानी को स्थापित किया है, तो मैं आपको दिखा देती हूँ हूँ क्या क्या है। तो ये ऊपर की डेकोरेशन है। ये रात को ना मैं तीनों के तीनों बल्ब जला देती हूँ। रात को ये तीनों बल्ब जल जाते हैं तो बिल्कुल भी अंधेरा नहीं रहता। ये हमारी माता रानी की छवि है, आप देखिए माता रानी की छवि है। ये उन्होंने माला पहन रखी है और ये उन्होंने गजरा लगाया हुआ है, ऊपर से चुन्नी, और ये मैंने उनको बिंदी पहना दी है। पहले दिन की पूजा के बाद मैं दिखा रही हूँ। ये मैंने थोड़ा सा श्रृंगार का सामान यहीं पे रख दिया है। ये श्री यंत्र है। श्री यंत्र को जितना भी चार्ज आप ज्यादा कर सकते हो वो बहुत ज्यादा, श्री यंत्र को जितना ज्यादा चार्ज आप कर सकते हो उतना ज्यादा अच्छा माना जाता है। ये माता रानी को मैंने बिंदी लगा दी थी, लिपस्टिक लगा के और चूड़ी पहना दी थी। ये माता रानी के चरणों में मैंने एक नारियल रखा हुआ है और ये है मेरी तीन पिंडियां, इनको भी मैंने चूड़ियां पहना रखी हैं, इनके बिंदी लगा दी है। वस्त्र मैंने कलावे के रूप में समर्पित किया है और ऊपर मैंने इनको चुन्नी उड़ा दी है। हनुमान जी की पूजा के बिना तो नवरात्रि की पूजा आधी अधूरी मानी जाती है, तो ये हनुमान जी भी रखे हुए हैं। और मैं नवग्रह ना बनाती नहीं हूँ, मेरे साथ नवग्रह जो होते हैं ये एक यंत्र है जिसमें नवग्रह हैं, तो इनकी मैंने पूजा अर्चना वंदना करके पुष्प चढ़ा दिया था। ये है कोड़ियां जो आप लोग देख रहे होगे, और ये है माता रानी के चरण। ये चांदी के चरण है, तो मैं चांदी के लाले लेके आ गई हूँ, तो हर बार फिर मैं इसी को यूज कर लेती हूँ और मेरा काम खत्म हो जाता है। और ये है कुबेर यंत्र। तो कुबेर यंत्र बहुत ज्यादा, ये है कुबेर यंत्र जो कि बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है, तो ये कुबेर यंत्र है। और ये मैंने शहद की शीशी एक यहाँ पे रखी हुई है जिसको नवरात्रों के बाद मैं यूज करूंगी और ये बहुत ज्यादा शुभ हो जाता है। तो ये मेरी तो ये मेरी चौकी है जो कि मैंने लगाई है। ये पूरा कुछ इस प्रकार से लुक आता है। वो गंगा जल रखा हुआ है नौमाई। और ये है, आज मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ मेरे, मैंने जो कलश स्थापित किया था, तो ये मेरे खेतरी है। अब मैं रोज रोज इसको दिखाऊंगी नहीं आप लोगों को। तो ये है कलश, कलश के अंदर सामग्री डली हुई और ये मैंने पूरी टहनी डाली है। और ये है नारियल जिसको मैंने चुन्नी लगा के लगा दिया तो ये खेतरी अब उग जाएगी। प्रथम दिन है, मैं आपको दिखा रही हूँ, उसके बाद अब मैं दिखाऊँगी नहीं, ये मेरी चौकी, ये कलश। अब बात कर लेते हैं दूसरी चौकी की तो ये मेरी दूसरी चौकी है जिसपे ये अखंड जोत जल रही है। आप यहाँ पे चावल देख पा रहे होगे तो ये चावल मैंने आसन दिया है, उसके ऊपर ये जल रही है अखंड जोत। ये मेरी घी की अखंड जोत जल रही है और मेरे पास है, इसको मैं हमेशा साथ में रखती हूँ, इससे ही मैं अपनी अखंड जोत जो है वो बढ़ाती हूँ। ये पूजा करने के बाद जो दिया जला था, इससे मैं जलाती हूँ धूपबत्ती, ठीक है। साथ ही के साथ पूजा करने के बाद ये है हवन कुंड। इस बार मैं हवन कुंड लेके आई हूँ, तो अग्यारी जो है वो मैं हवन कुंड में ही जलाती हूँ। हूँ तो ये अग्यारी मैं हमेशा इसी में जला देती हूँ। बाकी मैं थाली में पूजा सामग्री इकट्ठी कर लेती हूँ। बाकी मैं पूजा सामग्री जब भी हम हवन कुंड की ये राख है जब बदले तो थोड़ी सी राख लेके मैं अपने मस्तक पे लगा लेती हूँ और अपनी बेटी के मस्तक पे भी लगा देती हूँ। ओ शिट, ज़्यादा लग गई, पूरे में ही फैल गई, सॉरी है, ज़्यादा लग गई, पूरे में ही फैल गई, चलो कोई नहीं। तो ये जो कलश है इसमें मैंने पांच नदियों का जल और गंगा जल भी डाला हुआ है। ये मेरे बाल गोपाल बैठे हुए हैं और ये सेब मैंने आज भोग में लगाया था, उसके बाद मैंने अपने लड्डू गोपाल को दे दिया था। मेरा मंदिर है जो आप लोग पूछते हो ना, ये है मेरा मंदिर, ये देखिए, ठीक है, देखिए। और ये बगल में रखे हुए हैं बहुत सारे मोर पंख और ये है मेरा मंदिर। तो इस समय हमने ये पूजा अर्चना वंदना है। ये है प्रथम दिन की पूजा का सामान और द्वितीय दिन की पूजा का भी यही सामान होता है। हवन सामग्री आप लोग देख रहे होगे, हवन सामग्री है, इसमें घी है, इसमें कपूर है, तिलक है, पान के पत्ते हैं, मेकअप का सामान है जो कि मैं इकट्ठा चढ़ा चुकी हूँ, लौंग है, सुपारी है, नारियल है। तो ये पूजा का सामान है। दूसरी थाली है जिसमें सारा भोग का सामान है। आज का जो स्पेशल भोग था वो था माता रानी को अनार का भोग जो था प्रथम दिन का अनार का भोग और घी का भोग था। सारे एडिशनल के भोग थे जैसे कि पांच फल हो गए, पंचमेवा हो गई, घर की बनी हुई मिठाई हो गई, पुष्प हो गई। तो ये पूरी पूजा अर्चना वंदना आप लोग देख रहे होगे इस समय पर चल रही है। पूजा कैसे करी कैसे नहीं करी उसके ऊपर तो मैंने डिटेल में वीडियो नहीं बनाई क्योंकि पूजा तो प्राइवेट ही होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है कि पूजा जो है वो पर्सनल होनी चाहिए। तो ये पूजा अर्चना वंदना करने के बाद का है। और ये आप जो धुआं देख रहे हैं ये शायद हवन कुंड का धुआं या फिर अगरबत्ती का धुआं चल रहा है। एग्जैक्ट मुझे अभी याद नहीं है कि उस समय पे किसका चल रहा था। तो ओवरऑल ये सारा हमारा नवरात्रि का प्रोसीजर है। डेकोरेशन पे ज़्यादा ध्यान ना देकर हम लोगों ने पूरा फोकस किया है कि हम लोग पूजा अर्चना वंदना पे ध्यान दें। शुभ मुहूर्त पे हम लोगों ने कलश स्थापना करी और शुभ मुहूर्त पे ही हम लोगों ने पूजा अर्चना वंदना प्रारंभ। जो भी मुहूर्त था उसके अनुसार हमने पूजा अर्चना वंदना करी। संडे का दिन था इसलिए मेरे हस्बैंड की छुट्टी थी, तो उन्होंने भी मेरे को पूजा अर्चना वंदना में बहुत बहुत ज़्यादा साथ दिया। रविवार था इसलिए उन्होंने साथ दे दिया। और मंडे के दिन जब ये आज के दिन जब ये पूजा अर्चना वंदना हुई ना, तो वो सुबह हल्की सी पूजा करके चले गए। बाकी पूरी पूजा विधि विधान से मैंने और मेरी बेटी ने करी।
मैं कोशिश करती हूँ कि जब मेरी बेटी सो जाए तब मैं पूजा करूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी पूजा होती है। सुबह तो हल्की फुल्की सी ऐसी हो जाती है, उसके बाद मैं दोबारा नहा के फिर दोबारा से करती हूँ। इस टाइम पे शाम दोपहर हो चुकी थी और दोपहर के समय पे मेरी बेटी जब सो गई थी तो मैंने इसको दांडिया के लिए, दांडिया के लुक के लिए तैयार किया, जिसको बंजारन लुक बोलते हैं। तो उसके लिए मैंने इसके चिन्ह पर, उसकी ठुड्डी पे, इसके चिन्ह पर कुछ लगाया, आँखों पे थोड़ा सा वो लगाया और उसको दांडिया के लुक के लिए तैयार किया ताकि इसकी एक दो मैं फ़ोटो शूट कर सकूँ, जो कि बहुत अच्छी लगती है। जब ये बड़ी होएगी तो देखेगी कि हाँ मैंने नवरात्रि भी सेलिब्रेट करी और मैंने हर हर, मैं हर फेस्टिवल सेलिब्रेट करने की कोशिश करती हूँ और इसको साथ लेकर ही बिठाने की कोशिश करती हूँ ताकि ये अपनी संस्कृति से जुड़ी रहे। बच्चों को ए फॉर एप्पल, नोज़ कहाँ है, हेलो हाय बाय तो स्कूल में भी सिखा देंगे, लेकिन यहाँ पे मैं अपनी बच्ची को सिखाती हूँ जय माता दी, राधे राधे, हरे कृष्णा, पूजा कैसे करनी चाहिए, नमस्कार कैसे करने चाहिए, जो हमारी भारतीय संस्कृति की का कल्चर है ना, मैं वो सिखाने की कोशिश करती हूँ। मैं उसको गरबा के लिए रेडी कर चुकी थी और गरबा के लिए रेडी करने के बाद फिर मैंने उसका फ़ोटो शूट किया। मैंने इसको पकड़ के बताना पड़ रहा था, बेटा ऐसे करो ऐसे करो। बच्चों के साथ ना आपको बहुत टाइम देना पड़ेगा, हर चीज़ के लिए बहुत टाइम देना पड़ेगा। यहाँ पे मेरे हस्बैंड फ़ोटो खींच रहे थे, मैं करा रही थी, कभी मेरे, कभी मैं फ़ोटो खींच रही थी, मेरे हस्बैंड कहते तो बच्चे के साथ ना, बच्चे के साथ ना थोड़ा टफ होता है ये सब कुछ करना, लेकिन बाद में जो रिजल्ट आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट आते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। यहाँ पे कोई कबूतर आ गया था तो ये सिया ना कबूतर को देख रही थी, लेकिन ये पोज बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा आया था। आप लोग यहाँ पे देखोगे इस वीडियो में मेरे हस्बैंड इसको कभी खड़ा कर रहे हैं, कभी बैठा रहे हैं। अगर वो घर पे होते हैं ना तो मेरी बहुत हेल्प कर देते हैं हर चीज़ में। अब वो ऑफिस चले जाते हैं, फिर मेरे को सब कुछ अकेला करना पड़ता है। इसके राधा अष्टमी वाले दिन वो ऑफिस चले गए, सिया को राधा रानी बनाना, राधा रानी का पंचमी से अभिषेक करना, मतलब एक्स वाई जेड सारा काम मुझे अकेले ही करना पड़ा। हम दोनों ने नवरात्रि के पूरे नौ दिन के व्रत रखे हैं, मेरे और मेरे हस्बैंड ने, और हम दोनों पूरे नौ दिन तक व्रत रखने वाले हैं। और सिया के लिए और लड्डू गोपाल के लिए केवल खाना बनेगा, क्योंकि लड्डू गोपाल का व्रत नहीं है, व्रत जो है वो हमारा है, इसलिए लड्डू गोपाल को खाना हम तो सिया की सुंदर सुंदर फोटो के साथ अब मैं आपसे लेती हूँ इजाज़त। आशा रखती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol. और आपकी पूजा से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, या फिर आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी डॉक्टर आशु दीदी पे जाकर भी मुझसे पूछ सकते हैं। जब भी मेरे पास समय होगा तो मैं आप लोगों का रिप्लाई देने की ज़रूर और ज़रूर कोशिश करूँगी। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.